मैं Islamuddin khan और आप देख रहे हैं Prahar Times. एक तरफ शहर के नेता शहर को संघाई बता रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ Mumbra की आम जनता गंदगी में जीने को मजबूर है। स्थानीय नगर सेवकों से भी शिकायत करने पर कोई काम नहीं हो रहा है। Mumbra के जीवन बाग स्थित मोइले चाल अपना घर में लोग गंदगी में जीने को मजबूर हैं। ऐसे में अब लोग शिकायत करें तो किससे, क्योंकि स्थानीय नगर सेवकों से इन्हें उम्मीद थी, मगर शिकायत के बाद भी काम नहीं हो रहा है। दरअसल जीवन बाग मोइले चाल के पास ठाणे महानगर पालिका ने काफी दिन पहले एक इमारत पर कार्रवाई कर इसे तोड़ दिया था, लेकिन चारों तरफ पतरा लगाकर मलबा वहीं छोड़ दिया था, मगर अब ये पतरे जगह जगह से टूट गए हैं। टूटे हुए पत्थरों से मलबा धीरे धीरे बाहर निकल रहा है। जो लोगों के आने जाने का रास्ता है, सीढ़ियों पर ये मलबा बिखरा पड़ा हुआ है, जिसकी वजह से काफ़ी गंदगी है। यहाँ तक कि इस तोड़ी गई इमारत के नीचे से नालों का पानी भी निकल रहा है, जिसकी वजह से यहाँ काई लग गई है। मलबा, गंदा पानी चारों तरफ फैला हुआ है। बीमारी का भय भी लोगों में बना हुआ है। ये गंदा पानी पूरे रास्ते में बह रहा है और इस रास्ते में काई भी लगी हुई है, जिसकी वजह से काफ़ी फिसलन है। अब तक कई लोग फिसल कर गिर चुके हैं। यहाँ तक कि जब हम News कवर करने के लिए वहाँ पहुँचे, तभी उस रास्ते से गुजरने वाले एक बुजुर्ग व्यक्ति का पैर फिसल गया और बुरी तरह से वो गिर गया। गनीमत रही कि उन्हें हल्की चोटें लगी हैं, जिसके बाद कुछ लोगों ने उन्हें उठाकर ले गए। वहीं तोड़ी गई इमारत की जो बाउंड्री दीवार है, वो दीवार रास्ते पर लटकी हुई है। मनपा कर्मियों से भी स्थानीय लोगों ने इसकी शिकायत की है, मगर अभी तक इस दीवार का काम नहीं हुआ है। दीवार जिस तरह से लटकी हुई है, अगर गिरी तो किसी न किसी की जान जाने का खतरा बना हुआ है। क्या कहा है स्थानीय लोगों ने, आपको सुनाते हैं।
सर, हम लोग की ये तकलीफ है कि आप देख रहे हो ये चेम्बर है, पूरा गंदगी पूरी बह रही है, वहाँ पर बहुत सी पब्लिक वहाँ गिर रही है। और ये कचरा देखिए आप, ये आने जाने का रास्ता है ये पब्लिक का, पर अभी ये ऐसी हालत हो गई कि यहाँ से कोई जा ही नहीं सकता है। और पूरे सारे कचरे पूरे गिर के यहाँ आ रहे हैं। और ये पीछे बिल्डिंग का मलबा है, कितने म्यूनसिपाल्टी ने तोड़ी है, वैसे के वैसे ही पड़ा है और सारे कचरे यहाँ जमा रहे हैं। मेरा घर सामने, पूरी गंदगी घर के सामने है और मेरा 3 महीने का बच्चा है, अभी अगर कुछ बीमारी हो जाएगी उसको, आप देख सकते हो, आप दिखाइए वहाँ पर कि पूरा वो गटर का चेम्बर है, पूरा गंदगी, पूरे टॉयलेट पेशाब सब उसका वहाँ से वो पूरे रास्ते में जा रहा है। वो आगे वहाँ से आप उतरेंगे तो लेफ्ट साइड में आप देखेंगे मस्जिद है, पब्लिक बच्चे अभी आप देख सकते हो बच्चे वहाँ से आ रहे हैं।
अच्छा, ये कितने दिनों से ऐसे ये पानी ऐसे बह रहा है?
ये बहुत दिनों से, मतलब मैं तो बोल रही, मुझे यहाँ पर आके 1.5 साल हो गया है, तब से ये ऐसा हो रहा है। कभी बारिश में यहाँ से बह रहा था तो जब कंप्लेंट एक लेडीज़ गिर गए, उनका हाथ टूट गया, तब जाके काम हुआ तो ये बंद हुआ है। अब यहाँ से स्टार्ट हुआ है और वो आंटी के घर के आगे पूरा सामने पचक नहीं है।
ये जो पानी यहाँ पे निकल रहा है, ये दरअसल पानी आता कहाँ से है, किस जगह से आता
ये बोलते कि बिल्डिंग का चेम्बर है, 3 नंबर की बिल्डिंग है, वहाँ के उनके चेम्बर का ये पूरा पानी है।
वहाँ पर तो प्रॉब्लम नहीं हो रही, यहाँ उनका पूरा चेम्बर आप देख रहे हो पूरी काई जम गई है, वो उनका चेम्बर है, उनके चेम्बर का पानी यहाँ आ रहा है।
और उनके पास कंप्लेंट लेके गए तो वो बोलते पहाड़ वाले का ऐसा नचा रहे, ऐसा बोलते।
आप लोगों ने इसके लिए कहीं कहीं पर कंप्लेंट वगैरह कुछ की?
हाँ, यहाँ पे 2-3 बार आंटी लोग जाके, मतलब जो यहाँ के सीनियर्स लोग हैं वो जाके जो हमारे इधर के नगर सेवक जो है उनके पास गए हैं, पर यहाँ पर कोई कुछ भी नहीं करता है। किसी कोई भी आके किसी ने एक बार देखा भी नहीं है यहाँ पर कि यहाँ क्या हो रहा है, कैसा हो रहा है।
संडास का पानी आता है, मच्छर परेशान करते, मेरा दरवाज़ा है उधर, रोज मैं साफ करती, फिर भी ये गंदगी मेरे दरवाजे से जाती है।
हाँ हाँ
नमाज को लोग जाते, उनके आंख पे छींटे उठते। हालांकि मैं भी नमाज पढ़ती हूँ लेकिन गंदगी साफ करती हूँ।
अच्छा, क्या हादसे भी हो जिस तरह से यहाँ पर काई लगी हुई है ये सब, तो क्या रास्ते पे चलने वाले गिरते भी हैं क्या?
बस
हाँ हाँ, गिरते हैं। इनको सुनने कम आता है, इनको सुनने नहीं आता है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। यहाँ पे काई जो जमी है ना, ये पानी से जमी है, ये पानी से जमी है। पानी पे पैर रखें तो स्लिप तो मारेंगे ही उस पर। तो ये हम कब से मतलब है कि देखो तुम खुद देख लो कितनी स्लिप, कितनी काई जमी है। ये काई से ये पानी से, बारिश तो है ही नहीं, ये कम से कम बारिश से जब चालू चाहिए, बंदिश कहाँ हुआ है?
कितने दिनों से ये?
बारिश से चालू था,
जब से ये बिल्डिंग गिरी है ना, जब से बिल्डिंग तोड़े, जब से ये मतलब चालू ही है, मतलब ये बंद ही नहीं हुआ, ये पानी बंद हुआ ही नहीं है, ये पानी बंद ही नहीं हुआ है।
गए थे तो कुछ करता ही नहीं।
और कोई नगर सेवक आगे कोई देखता नहीं है क्या होता है, कुछ नहीं।
आप लोगों ने शिकायत की थी?
सब जगह जाके आए ले भाई, वो गया हमारे इधर नगर सेवक के इधर गए थे, आते खाली देखेंगे और चले जाएंगे, बाकी कोई कुछ नहीं करता है, करता कोई नहीं।
किस किस नगर सेवक के पास गए थे आप?
अभी अपने जगह कौन है, ये यासीन वासीन सबके पास गए थे हम लोग, मगर कोई कुछ करता नहीं है, खाली बस इलेक्शन के टाइम पे ही आते हैं और कुछ नहीं है।
ये लगभग 7-8 साल से ये गंदगी जो है, ऊपर से ये एक दफ़ा साफ हुआ, फिर उसके बाद गंदगी है, उसकी वजह से ये नाले का पानी अंदर से ये नीचे आता है। और 5-6 साल से तो ये टूटा हुआ, देखो ये लगा हुआ है पतरे का खंबा, साल ये बारिश में वो लटक गया है। मैं बोल बोल के थक गया, मगर ये भी तहाँ तक का बोल चुका हूँ भाई, ये जब गिर जाएगा, हादसा हो जाएगा, जब आओगे मैयत उठाने के लिए। फिर भी अभी तक वो कोई आया नहीं, बोला अभी हो रहा है। और फाइल 3 साल से फंसी हुई है, पता नहीं साला कहाँ अटक गई है वो। और कचरा अभी तक वो उठा उठा के थक गया हूँ, और ज़्यादा है, और कभी भी वो हादसा हो सकता है। और गंदगी तो आप देख ही रहे हैं और सबको दिखता है। ये लोग की फाइल कहाँ बंद हो गई है अभी तक, ये लोग इलेक्शन भी आने के टाइम हो गया है, फिर भी अभी तक ये लोग का अभी तक पास नहीं हुआ है। ये हमारी तकलीफ है, ये हमारे रास्ते सही नहीं है। और खुदा न खास्ता अगर देखा जाए तो मैयत आने जाने के लिए भी तकलीफ है।
एक्चुअली हम लोग के इधर ये जो मसला है और ये प्रॉब्लम है, 7-8 साल से लोग यहाँ पे फेस कर रहे हैं। यहाँ पर अपना घर करके एक बिल्डिंग थी, वो म्यूनसिपाल्टी ने डेमोलाइज करी थी। डेमोलाइज करने के बाद उसका मलबा वगैरह सब वहीं पे छोड़ के गए। तो हम लोग गए थे, यासीन कुरैशी जब नगर सेवक थे, जब हम लोग गए थे तो वहाँ पे सब मलबा वगैरह था, वो भी फाइल प्रोसीजर करते करते 2-3 साल निकल गया। 2-3 साल बाद उन लोगों ने ये पतरे मार के दिए। पतरे मार के देने से, पतरे मारने से आपको लगता है इतना लोड है कचरे का पतरा संभाल सकता है?
वो पतरे की वजह से कल को वो पतरा मार के और दीवार को ऐसी छोड़ दिए, दीवार आधी अधमरी लटक के पड़ी हुई है। कल को बच्चे वहाँ पर खेलते, अल्लाह ना करे खुदा ना करे कोई हादसा हो गया, बच्चे की कोई जान चले गई, तो इसका जिम्मेदार कौन होगा? अगर म्यूनसिपाल्टी ये चीज़ डेमोलाइज करती है तो ये फ़र्ज़ म्यूनसिपाल्टी का है कि वो चीज़ बराबर सेफ्टी से हटाए, रास्ते को साफ़ करे, क्लीन करे। मतलब यहाँ पे रहवासी है, अनएजुकेटेड लोग हैं, जिसको मालूम नहीं है, पढ़ाई नहीं है, तो उनके साथ कुछ भी व्यवहार कर देने का, क्या कोई कुछ एक्शन नहीं करेगा, कोई कुछ बोलेगा नहीं। आज ये जो मसला है, इधर पहले एक बिल्डिंग थी, ये भी म्यूनसिपाल्टी ने ही डेमोलाइज करी है। तो इसका और वो यहाँ पे टोटल 4 बिल्डिंग थी और 4 बिल्डिंग के कनेक्टेड चैम्बर एक में है, ये उसका ड्रेनेज लाइन है जो पीछे। तो अब वहाँ पे पानी को रास्ता बंद हो गया है, पूरा चौकअप हो गया है, आने का रास्ता नहीं है, क्योंकि यहाँ पे साफ़ सफाई हुई नहीं है। साफ़ सफाई हुई नहीं है मतलब ड्रेनेज लाइन ब्लॉकेज हो गई है। ब्लॉकेज लाइन होने के वजह से जो ये दीवारों में से पानी निकल रहा है, यहाँ पे कोई पाइपलाइन नहीं है, तो ये ओवरफ्लो हो के पानी निकल के, और यहाँ से नमाजी लोग जाते आते हैं।
ये नाले का गटर का पानी।
कल भी यहाँ से तकरीबन 4 दिन से 5-6 लेडीज़ गिर चुकी है, हालांकि उनको कोई ऐसी गंभीर चोट नहीं आई है। मेरे ख्याल से प्रशासन उसी का रास्ता देख रहा है कि कोई गंभीर चोट आए, कोई मर जाए तो ये काम करे। जैसा वो बलि देना जरूरी होता है,
अरे फर्ज किया जाए कि अगर मैयत अभी हो जाए तो ले जाने के लिए लेके जाएगा कैसे?
हाँ, यहाँ से कहाँ लेके कैसे नहीं जाएगा?
ये कमीने लोग को दिखता नहीं है क्या?
जैसा कोई चीज़ में बलि देने की ज़रूरत होती है, वैसा लगता मेरे ख्याल से प्रशासन भी बलि मांग रही है क्या भाई इधर कुछ हो जाए तो फिर काम करे, क्योंकि 8-9 साल से पब्लिक यहाँ की तकलीफ उठा रही है।
लोग काफ़ी परेशान हैं, आखिर शिकायत करें तो किससे करें, कोई सुनने वाला नहीं है। मलबा, गटर का गंदा पानी बह रहा है और लोग इस गंदगी में जीने के लिए मुहाल हैं। काफ़ी दिनों से इस समस्या से जीवन बाग मोइले चाल के लोग जूझ रहे हैं। नगर सेवकों से लेकर मनपा तक इसकी शिकायत की है, मगर गटर का गंदा पानी रास्तों पर बह रहा है और मलबा भी रास्तों पर ही बिखरा है। आने जाने वाले लोग गिरते हुए यहीं से गुजरते हैं और आसपास लोग इस गंदगी में रहने को मजबूर हैं। तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Prahar Times. ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।